नवस्कार दोस्तों डीफाइव चैनल हिंदी देख रहे हैं सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाग्ट करता हूँ भोजन के साथ अगर सलाद खाया जाये तो भोजन का स्वाद और भी बढ़ जाता है सलाद खाने से भोजन आसानी से पचता है और साथी शरीर को कई परकार के पोशक तत्म भी मिल जाते हैं सलाद का एक अभिन अंग है खीरा खीरा पोशक तत्मों से भरपूर होता है खीरे के बिना सलाद अधूरा सा लगता है खीरा पानी का बहुत अच्छा स्रोत है इसमें 90 प्रतिशत पानी होता है खीरे में विटामिन B और C के लावा आरेन, पोटेशियम, फासपोर्स, आदितत्र भी पाये जाते हैं पोशक तत्रों से भरपूर खीरा कई रोगों वा समस्याओं को दूर करता है खीरे में फाइबर होता है जो कवसे रहा दिलाता है साथ ही पेट के अन्य समस्याओं गैस, एसिडिटी वा जलन में भी अराम मिलता है लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगी हो सके तो खीरे को बिना शीले ही खाएं क्योंकि शीलने से खीरे में फाइबर के साथ साथ अन्य विटामिन वा खनीज पदार्थों की मातरा घट जाती है आप खीरे को बिना नमक के भी खा सकते हैं लेकिन खीरे को काटकर नमक काली मिर्चवा निम्बू ने चोड़कर खाने से इसका सुआद और भी बढ़ता है साथ ही पाचण तंत्र भी सही रहता है खीरे में शानवे प्रतिशत पानी होता है खीरा खाने से शरी में पानी की कमी नहीं होती खासकर गर्मी के मौसम में डी हाइडरेशन की समस्या पैदा हो जाती है इसलिए गर्मी के मौसम में खीरे का सेवन ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए पाचन तंतर में करे सुधार पाचन समंदी समस्याओं को दूर करने में खीरा कौशती की तरह काम करता है मुखे रूप से कब्ज की समस्या जो कई परकार के रोगों को जन्म देती है सिराहत पाने के लिए खीरा खाना फाइदेमंद रहता है कब्ज की समस्या पानी की कमी के कारण होती है और खीरा पानी और फाइबर का अच्छा स्रोत है इससे मल त्या करने में आसानी होती है खीरे में पैक्टिन नमक घुलन छील फाइबर पाया जाता है जिससे कब्ज की समस्या दूर होती है और पाचन शक्ती बढ़ती है तौचा के लिए है विशेश गुनकारी तौचा के लिए भी खीरा बेहद फाइदे मंद है आप खीरे को खा भी सकते है और इसका फेस पैक बनाकर चेहरे पर लगा भी सकते है खीरे में विटामिन के और सी के साथ ही मैगनीज भी पाया जाता है जो तौचा के लिए लाबदाइक है आंखों के काले घेरों यानि डार्क सर्कल्स को दूर करने के लिए खीरे के स्लाइस को बंद आंखों के उपर रख सकते हैं महासिवा धूप में टैनिंग होने पर खीरे को पीस कर उसमें हल्दी और निम्बू के रस की कुछ बूंदे मिलाकर चेहरे पर लगाने से फाइदा होता है इस से बंद रोम शिदर खुल जाते हैं और चेहरे की चमक बढ़ती है प्रती रोधक शमता को बढ़ाए खीरे में एंटी आक्सिडेंट भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं मुखे रूप से खीरे में मौजूद फ्लेवो नाइड और टैनिन नमक तत्व कई परकार के रोगों के खत्रे को कम कर देते हैं जिससे शरीर की रोग प्रती रोधक शमता बढ़ती है और दिल के रोगों कैंसर वा अन्य रोग होने की समभावना कम हो जाती है तनाव को करे कम खीरे में पाए जाने वाले तत्व मांसिक तनाव को कम करने में मद्द करते हैं खीरे में मुखे रूप से विटामिन B शरीनी के विटामिन जैसे विटामिन B1, विटामिन B5, विटामिन B7 होते हैं और एविटामिन मांसिक तनाव वा चंता का कारण बनने वाली भावनाओं को कम करते हैं इसलिए आप नेमित रूप में खीरे का सेवन करके तनाव से मुक्ति पा सकते हैं ब्लड शुगर के रोग में गुनकारी शुगर के रोग में खीरा खाने से फायदा होता है इन ततों के कारण ही प्लोस्टेट कैंसर स्तनवा गरवाशे के कैंसर से बचाव होता है इसलिए कैंसर से बचने के लिए अपने हार में आप खीरे को शामिल कर सकते हैं दिल के रोगों से करे बचाव खीरा खाने से दिल के रोगों से भी बचाव होता है वजन कम करने में करे मदद अगर आप वजन कम कर रहे हैं तो खीरे का सेवन जरूर करें खीरे में कैलोरी कम होती है ज्यादा कैलोरी ही वजन बढ़ने का कार्ण बंती है वजन कम करने को लेकर किये गया ध्यनों में पाया गया है कि पानी के अधिक मात्रा और कम कैलोरी वाले पदार्थ बजन कम करने में मदद करते हैं सांस की बदवू को करे दूर खीरे में मुई यानी सांसों की बदवू को दूर करने वाले गुन भी पाये जाते हैं पेट में गडबड़ी होने के कारण अक्सर मुँ से दुरगंद आने लगती है इसलिए खीरा खाने से पेट की समस्याएं दूर होती है और सांसों की बदवू का कारण बनने वाले बैक्टीरिया नश्ट हो जाते हैं दिमाग के लिए हैं लाबकारी अगर आप अपनी यादास्ट में सुधार करना चाहते हैं तो आज से ही खीरे का सेबर शुरू कर दे खीरे में एंटी इंफ्लेमेंटरी लेवो नॉल नामक तत्व पाया जाता है जिसे फिसेटिन कहते हैं यह तत्व मस्तिष्य के स्वस्ते के लिए बेहद फायदेमंद है यह यादास्ट में सुधार के साथ साथ तंत्रिका कोशिकाओं को सुरक्षा परदान करता है खीरा खाने से अलजाइमर रोग भी ठीक होता है तो दोस्तों यह थी खीरे के औशद ही गुनों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजर होंगे जुड़े रहिए डी फाइब चैनल हिंदी के साथ